वाहिगुर जी का खाल साव वाहिगुर जी की फते लोकां पुछन दी कोशिश भी किती पर वो सब नू अंसुना करके बस पाजदी रही ते अंत राजमहल दी सरदलते जाके डिग पई उसने जोर नाल चीक मारके कहा राणी सहबार राजा जी जंगे मेदान वी छहीद हो गए हन उस दिया चिक्का सुनके काफी लोग उत्थे क करो है रोना जेड़े सूर में जंगे मेदान वी शहीद होंदे हन वह अमर हो जांदे हन वैन पाके ओनादी शहीदी नू लाज ना लाओ अचानक सारे चुप हो गए औरता ने अपने पल्लूह नाल अत्रू पौंच सुटे सदक और वापस अपने कमरे विच गई उसने दि काम कोरने के हा राणी साहिबा असी जंग हार चुके हां संसार चंद तो अड़े ते माड़ी अख रखदा है इन अहला तो जंगे मदान वीच जना ठीक नी होगा राणी ने तलवार ते पकड़ मजबूत बनो देया के हा मैं सिंगणी हां सिंगणी जे किसे ने मेरे वाल अ लग प्यासी जंगे मदान विच पूंचियां दा चारे पस्से लाशां दा समुंदर विश्यासी उनना समने हनेरा के रंतो पहला राजे दी मृत देनों लबन दी चुनोती सी लग पग डेड कंटा एदरोदर पालन तो बाद आकरकार सदा कोरनों अपने शेहित पती बटा पर शेती ही राणी ने अपने अपनों संभाल लेया अपने पती दे शस्तर लागे अपने शरीर ते सजा लए उनने चरनों मृत गुर्भक्ष सिंग दा भुजुर्ग पिता सरदार जैसंग वी जखमी हालत विच उते आप उंचया ते डाड़ा मारके रोंदे होई कैन साधी मिसल दा पहला ही बड़ी छोटी जी सी उत्तो हुने दी अगवाई करनवाला कोई नी बचया असी इना ताक्तवर दुश्मना नाल टाकरा के में लवांगे हुन साधी मिसल दा अंत होन तो कोई नी बचा सकदा राणी सदाकोर ने अग्गों अंख परी अवाज विच केहा जिन्नाचर मेरे साधी मिसल दा अंतनी हो सकदा दुश्मन पावे किनना ही ताक्तवर होके क्यों ना चड़के आवे मैं आप मिसल दी कमांद संबागी ते हर हमले दा मूत और जवाब दियांगी उस समय राणी सदाकोर दी उमर मसा 21 को साल दी सी हजे ता उस दे व्योत विच उस दा साथ देन वाला एक सेक सरदार वी सी शुकर चकिया मिसल दा सरदार मा संग जेस्ता एक लोता पुत्तर अग्ये चलके एशिया दी सब्तों ताक्तवर सलत्रत दा मालक बनेया महाराजा रंजीत सेंग पर तुआनू एक गल जानके हिरानी होगी के जेड़े मां स उसनू सारी उमरली अपागी कर चड़िया उसे मा संग दे पुत्तर नू एना ताक्तवर बणोन लई सदा कोर ने अपनी अड़ी चोटी दा पूरा जोर लाता सी अपनी फोज अपनी तांदोलत अपनी सुक्षानती सब कोश रंजीत सिंग नू समर्पत करता सी पर एने इची उसनी मौत होई पर वीडियो शुरू करने तो पहला जे तुसी इतने नवे आये हो ता सक्सेस दरा चैनल नो सस्क्राइब करके बैल आइकोन प्रेस कर दियो सिके दास दे जड़े टोपिक बारे वी तुसी सोच दे हो कि तो अनू सब कुछ पता है पहला वीडियो उस चड़के होदा ता मिसलां दे सरदार नारा दिन दे मिसल वंड होण कबे ना पाओ राल मेल खड तुर पंत बचाओ ओदो सारीयां मिसलां कठे होके हमलावर दे दंद खटे कर दिया ते जदों पाज जन्दा फेर ओही को शुरू हो जन्दा पती दी मोत तो बात सदाकोर न मिसल दी कमान अपने हथ विच लेले उसने होन मर्दा वर्गी पशाक पोनी शुरू कर दिती सी खडर दे लंमे कुड़ते नाल पीड़े पहुंचे वली सिल्वार पाके और सिर्ते दुमाना सजाके रख दी ते उत्तों काली चदर दी बुकल मार लें दी एक तल्वार दे शोटा जा खंजर हमेशे हो दे कमर कसे विच रेंदे सान लंमे कर दी सुंडौल पंजाबन जो दो जंगे मिदान में शिरी सहब लरोंदे होई फोज दी अगवाई कर दी ता फोज नों कदी गुर्बक सेंग दी कमी मैसूस ही नी होई उसना राज परबंद चलोन दा तरीक किहा जंदा है के सारिया मिसला नों कठा करके एक मुठ खाल सा राज थापत करनदा विचार सबतो पहला राणी सदा कोरदे दिमाग वेची आया सी पर एन्ने वड़े टीचे नों मिथन लई एक योग लीडर दी लोड सी कनेया मिसल एक शोटी जी मिसल सी मसला दोख हजार क कोड़ सवार रखनिया साम सरदार नी जान दी सी कि एक दा उस्ती ताकत बहुत कट है उत्तो एक विद्वा और एक तगड़े सरदार कदी वी उसनों अपना आगू नहीं मननगे रंजी सिंग पावे हजे बच्चा सी पर उस्ती काबलीत बारे सदा कोर ने काफी सोनाया होय सदा कोर ने लागी पेज के अपनी एकलोती ती महताब कोर ली रंजीस सिंग दा रिष्टा मांग लिया संसार चंदियां गल्ला चाके गल्ती कर बेठा मा सिंग पहला ही शिर्मिंदा सी उसने खुशी नाल चटपट हां कर दिती ते नाल ही के नया मिसल दे जित्ते होए सार की बीत्या होगा के पेचेश दी बिमारी नाल जूज दिया सरदार मा सिंग अकाल चलाना कर गए मसा अठकु साल दा रंजीस सिंग हैरान प्रशांग सी के मिसल दिये पारी जिम्मेवरीयों के में संभूगा जो उसना पिता उसने मोडियां ते शड़ तुर्या सी पर शेती के मिसल दा प्रबंद वी सदाकोर दे मोड्यां ते ही सी सथ सालां तक अपनी ससदी देख रेक विच वड़े होई रंजी सिंग ने प्रबंदक शक्ती मनुखी पिशान जंगी नितियां ते कोड़ेयां दी सूज हर पक्तों निपूनता हासल कर लई सी उन्ना समय विच सालतना सुद्री फिल हाल ओते पंगी मिसल दे सरदारां दा कब जा सी ओवी टेक्स ता शाज मानवांगी वसूल दे सान पर जंतावल उन्ना दावी कोई ते आनने सी आए देन हमलावर तावा बोलके शेयर वासियानों लुट दे रेंदे सान इना सब तो अक चुके लोहॉ दे कुछ रिसूकदार ते तगड़े लोग रालके रंजीस सिंग कोल गये ते उसनु लहोर ते चड़ाईदा सदा दिता नाल ही वादा कीता यह हमले समयों शेयर दे दरवज्ये खोलके रंजीस सिंग देन के रंजीस सिंग शांदर मुकवा गवोणा नी सी चोंदा सदाकोर ने जवाब दिता के जनता पावे किन्नाई साथ क्यों ना देवे? पांजे हजार दी फोज तो आड़ी थे दो हजार दी मेरी, साता हजार दी फोज ना लहोड ते सिद्धा हमला नहीं किता जा सक्दा, अपा सारे मारे जावागे परे मुका छड़न वाला भी नहीं है तुसी अपनी फोजनू गुजरा वाला तो लेके हुंदे होई अमरसर सहब पहुंचो एदरू असी दरबार सहब दर्शने शनांते बहां में उते पहुंचने हैं अमरसर पहुंचके अगे दे रन्निती बनावागे उदो तक अपने फोजनू में इस गल्दी पनकना लगे के सादा असल मकसद की है ते आखरकार अमरसर विच रन्निती बनोंतो बाद आई 14 हार दी ओ रात जोदो लहोर दे वजीर खान दे बाग विच दोमें फोजा अचानक आ रहलियां फोज दा एक हिसा रंजी सिंग दी कमान हेट लहोरी गेट वलवद तुर्या ते दुझे नू लेके सरदारनी सदाकोर ने दिल्ली दरवाजे नू जा के रिया अंदरो किले दार दत सिंग मुकाबला कर रहा सी किले दे अंदरो वर दे तीरां गोलियां ते समेत अंदर दाखल हो गई उद्रो रंजी सिंग लईता शैर वासियां ने वादे मुताबक इशारा मिलदे ही दरवाजे खोल दे ते तियो बिना किसे उखाई दे अंदर दाखल हो गए सदाकोर दी बिजली वंक कड़कदी तेग ने पूरी फोज विच उच्छा पार दित ते आखर कार दुश्मन दे पैर उखड गए ते फोज ने अकाश तोड जिकारे शड़ दे होए आके शाही किले नू केहर लिया किले दे चारे पसे तोपा बीड के मूँ खोल दिते गए हजे तोपा ने मसा एक दो वार ही आगुगली होगी के सदाकोर ने रुकन दा इशारा कर दिता ओ केन लगी हुन तोपा दा परूद क्यों बरबाद करना पूरा लहोर शेहर साड़े कबजे विच है किले दा मालक चेज संग जिनना चर चाहे अंदर बैठा रहे दो दिन में इने बाद ता राशन भी मुख जाओगा पर जेओ भार होना चाहे ता पड़े कोडे शस्तर त फोज ने लहोर ते पूरी तना कबजा कर लेया इस वार दे तक ता पल्ट समय शेहर वासी लिए एक नवी गल एवी सी के रंजीत सिंग ने अपनी फोज नू सकत अदेश दित्ते होई संग कि किसे भी शेहर वासी ना लुट कसुट नहीं करने किसे नू परशान नहीं करना असी अपने बसों हर सिपाई नू बक्षीश देवांगे नहीं ता ओदों तक दा आम तरीका एस ही के फतेयाब पोजा आम जनता ना लुट कसुट करके शेहरा बजारा नू अगला दिन दियां संग तियां पैनांदी बेपती किती जांदी सी नवे हाकम दे एस बरता तो जनता एन्नी ज़्यादा खोश होई के हिंदू मुस्लिम सिख हर तरह दे लोका ने रलके कई राता तक शेहर विच दीपमाला करके नवी सरकार दा स्वागत किता केंदे है ना के अंत पलेदा पलाई हुल्दा है नवी सरकार दे एस नर्म तो प्रभावत होके एक बजुर्ग एक दिन दर्बार विच आया ते उसने शाज मांदे बनाए एक तैखाने दा पता रंजीस सेंग नू दस्या खुदाई कर्ण दे ओस तैखाने चो बेशमार खजाना सुनना चंदी ही रे मोती ते शे ताक्तवर तोपा प्राप्त होई एक जाना आइना सी के फोजिया नू दित्ती होई बख्षीश दा सोगना तो विवाद रंजीस सेंग नू प्राप्त होगया बजुर्ग दा कहना सी के एक अल में पिछले हाकम पंगी मिसल दे सरदारानों वी दस सकदा सा पर वो एस लाय की नीशन सु एस तरा राणी सदा क पर दी समझदारी दे स्यानप दा सदका रंजीस सिंग नू लहोर दे रूप विच अपनी पहली वड़ी जित प्राप्त होई जिसने खाल सा राजली मड़ बननन दा कम कीता लहोर दी जित तो बाद ही रंजीस सिंग नू माराजे दी उपादी दिती गई सी कल्ला लाहोरी नहीं माराज रंजीस सिंग दी हर शुर्वाती जित विच राणी सदा कोर दा वड़ारोल सी फिर पामेयोश्री अमरसर सह्प दी जित होए कश्मीर दे लाकेट डैस दी जंग होए या फिर कश्मीर दा इलाका फते करना होए जिते किते वी जाके काम फस्दा फिर राणी अपनी तंदोलत अपनी सुक्षान्ती सब कुछ समर्पत करता बुड़ापे समय मारज अर्णी सिंग ने अपनी उसे मानों ही कैद कर लिया कुछ इतहासकर मंदेहन के एदे शुरुवात था राणी सदाकोर्दे बन विच कई साल पहला ही हो गई सी सदाकोर्दी सी के जेड़ कई साल बाद भी मेहताब कोरदी कोख्त बच्चा ना जनिया ते मारज रिंजी सिंग दा पहला पुत्तर दूसरी रानी धातार कोरदी कोख्त जम्यां ओधा नाम से शैजादा खडक सिंग महताब कोरदे उत्र शेर सेंग तो बड़ा होन करके और राजगदी दा वार्स बन गया एस तों बाद सदा कोर ने खाल सा राजदियां मुहिमा विच रूची लेनी बहुत कट कर दिती पर एस तुखदे कोले ने अग कई सालां बाद फड़ी जिदो अठारा सु बाई विच अंबाले दी बजुर्ग राणी द्याक और लम्मे भीमारी तो बाद अकाल चलाना कर भी ते उस दे सारे राजपाट नू अंग्रेजा ने अपने एक नवी पोलसी दे बहानने हड़ पलया क्योंकि उसनी कोई उलाद नहीं सी ते एस पोलसी मुताबक सतलोज दे परले पासे अंग्रेज पंद्रा पेंड़ वर्नी किला हिमतपुर यानि के एक वड़ा इलाका होंदा सी जोके सुरख्य दे लिहाज नल बहुत ज्यादा एम सी ते जे गोरे ओजमीन हडपके उत्य अपनिये शोनिया स्तापत कर दें ता एक खालसा राज लिए एक वड़ा खत्रा पैदा हो जांद पर क्योंकि खालसा राज दे वार्स हुन सदाकोर दे दोते ने नहीं किसे होर ने बनना सी एसलिए राणी सदाकोर अपने जायदाद नहीं सी देना चोंदी कुजी तहास कराने ता एथो तक लिख्या है के जदो ए मामला पूरी चर्चा विच सी उस दोरान एक दिन जदो राणी सदाकोर लहोर दरबार गई ता उसने नोट किता के रंजीज सिंग दिया नजरां बदलियां हो या हन खत्रा मैसूस हुंदा वेक के ओ अदी रात नोई लहोर छट के चोरी चोरी बटाले पाज गई ते ए शक ओदों होर ज़्यादा गुड़ा हो गया जदो ओ हज़े बटाले पहुंची ही सी के मगरो मगरी एक सनेहा आ गया के माराजा रंजी सिंग तो अड़े लाके नोँ खालसा राज विच मिलोन लई कूच करना चोंदे हन ते तो अड़े इजाज़त चाही दी है क्योंकि माराजा रंजी सिंग नोँ मामला बहुत ज़्यादा सीरिस लग रहा सी ते उन्हा नोँ उमीद नी सी के सदा कोल ना करूगी एसलि उन्हा ने राणी दे जवाब दी उड़ी किते बिना ही सतलुच पार कूच करके वड़नी दे किले ते कबजा कर लिया किला शेर तो काफी दूर सी तो जो तो खालसा अर्मी ने किले ते कबजा किता ता तुरंत चोकसी दिखोंदे होए सर डेविड आक्टलोनी ते कैप्टर मरे दी अगवाई बिच गोरी फोजा ने शेर ते कबजा कर लिया मारजार इंजी सिंग दा सारा प्लान तरहादा तरहा रहा रहा गया बेश्ती होई सो अलाग 90% विद्वाना ने सिर्फ अपनिया लिखता मिशूर कर ली एस मुद्दे नूँ बहुत ज़्यादा विदा आचडा आके लिखिया है कि एस ठोकर तो बाद 12 जार इंजी सिंग एना ज़्यादा तप गया कि उसने अपनी मा समान सासनू किले विच नजर बंद कर देता ना ता अपना गुजाराच लोनली उसनू कोई पैंचन लाई ते ना ही दवा पानी दा कोई इंतजाम कीता ते फिर एसे चोरे कारण ही लम्मी बिमारी तो बाद कैद विची रहनी सदा को और अकाल चलाना कर गई एस विशेते लिखी गई लगबग हर किताब विची गल्ला एक तो एक वदाचडा के लिखियां गया हन पर थोड़ा जा गौर फरमाईये ता किसे देवी ताथ आपस विच मेल नी खंदे एक किताबा पड़न तो बात मन विच स्वाल उठने लाजमी हन के जड़े माराजे ने कदी अपने दुश्मिनानों भी कंगाल करके नीच छड़िया जंगा जितन तो बाद अपने वैरियानों भी वड़ियां जगीरां बख्ष दितियां जी दे चाली साल दे शांत में राज विच कदी किसे जंगी कैदी नू भी मोत दी सजा नहीं दिती गई ओ अपनी मासमान सासनाल एस लूग करन गे एगल मनन विच नहीं हो दी सु एनना किताबानों आपस विच कंपेर करन तो बाद एक किताब खाल सा राज दे उस रहे पाग पहला जो के बाबा प्रेम सिंग होती मरदान दी लिखी हुई है जीना नू से के तास्ता एक जुम्मेवार लेखक मन्या जानदा है एस किताब दे तत्मेनों उसलियत दे सब तो निड़े जाप दे हन ओ लिख दे हन कि एस वाके तो बाद मार जार इंजी सिंग ते सदाकोर दे रिष्टें विच फिक पहना सो बावक सी पर एग अला सिर्फ मना विच ही रहिया कदी समने नहीं आया हाजे भी दो में एक दूसरे दा पूरा सम्मान करते सा क्योंके सदाकोर नों अगे पो विख विच कुछ देखी नी रहा सी राज उस दे दोते नों नहीं सी मिलना एसलिए उसने जंगा युद्धा ते फुजी मुहिमा तो दूरी बना लई सी ते अपनी मर्जी नाल जीवन दे अंतिम साल उसने श्री अमरसर सैब दे एक आलिशान हवेली विच रह के दरबार सैब दी सेवा करदें बिताए ते उत्थे ही उना दा अकाल चलाना होया अकाल चलाने तो बात पूरी शानो शोकत नाल उना दे अंतिम रस्मा कीतियां गीया जीदे विच आप माराजा रेंजी सिंग ते उना दे पूरे प्रवार समेत सारे खालसा दरबार ने शिर्कत कीती कमेंट करके अपने विचार जरूर संजी करेो कि मारजर एंजी सिंग एंज कर सकते संग के नहीं तो अड़ी नवी पेड़ी दे विचार जनन योग होंगे विडियो पसंद आया ता लाइक करके अगे वत तो वत शेर जरूर करेो चैनल नो सस्क्राइब तुसी करी दिता होना ते साड़ा इंस्टाग्राम पेज एक वर फेर तो अड़ी उड़ी कर रहा है शेती ही ओथे भी शांदार कॉंटेंट अपलोड कर रहांगे ते जान तो पहला कमेंट बॉक्स विच वाईगुर जी लेक्के अपनी हाजरी जरूर लवा देओ वाईगुर जी का खाल